इस Video में हम बात करने वाले हैं battery ki gravity के बारे में। जो हमारी battery होती है उसकी gravity डाउन क्यों होती है? कई बार ऐसा होता है जो हमारी battery है वो बिल्कुल नहीं होती है, लेकिन फिर भी वो 20, 30 या 40 मिनट में ही पूरी डिस्चार्ज हो जाती है। तो ऐसे में ज़रूरी नहीं है कि आपकी battery पुरानी हो और वो ख़राब हो, आपकी नई battery के साथ भी ऐसा हो सकता है। तो ऐसी जो कंडीशन हो सकती है, अक्सर ऐसी कंडीशन में जो आपकी battery होती है उसकी जो gravity होती है वो हमेशा डाउन मिलती है। अगर आपको कभी ऐसी कंडीशन देखने को मिलती है तो ऐसी कंडीशन में जब आप battery को चार्ज करते हैं तो वो 30-40 मिनट में ही फुल चार्ज हो जाती है, लेकिन 30-40 मिनट के अंदर ही वो डिस्चार्ज भी हो जाती है। तो यही सब हम आज इस Video में आप सभी को बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी इस Video को। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि ऐसी ही इलेक्ट्रिकल से जुड़ी बहुत सारी नॉलेज हम आपके लिए लाते रहें। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं जो हमारी बैटरियां होती हैं उनकी जो gravity होती है वो डाउन आखिर होती ही क्यों है। तो देखिए, जो हमारी लेड एसिड बैटरियां होती हैं उनके अंदर हमारी जो प्लेट होती है वहाँ पे दो प्रकार की प्लेट होती है, एक नेगेटिव प्लेट होती है, एक पॉजिटिव वाली प्लेट होती है, और इन दोनों प्लेट के बीच में एक सेपरेटर लगा रहता है जो कि इन दोनों प्लेट को अलग अलग करता है। इसके अलावा जो हमारी बैटरियां होती है इसमें H two S O four जो एसिड है वो भी डाला जाता है, लेकिन ये प्योर फॉर्म में नहीं डाला जाता। जो हमारी फैक्ट्रियां होती है जहाँ पे हमारी बैटरियों को बनाया जाता है वहाँ पे इस H two S O four acid को डिस्टिल वाटर के साथ मिक्स करके ही हमारी इन बैटरियों के अंदर डाला जाता है। और जब पहली बार ये H two S O four जो एसिड होता है वो हमारी battery के अंदर डाला जाता है तो बहुत ज़्यादा मात्रा में हीट और गैसेज निकलती है जो कि हमारी battery को पूरी तरह से गर्म कर देती हैं। अब इस battery को ठंडा होने के लिए हम एक से दो दिन के लिए रख देते हैं, और जब एक दो दिन के बाद हमारी ये बैटरियां ठंडी हो जाती हैं तो उस टाइम पे जो हमारी battery के अंदर एसिड होता है उस एसिड की हम gravity को चेक करते हैं। तो उस टाइम पे जो हमारी ये gravity होती है वो लगभग 1200 के आसपास मिलनी चाहिए। अब जो हमारा ये एसिड होता है जिसकी gravity 1200 होती है वो हम battery के अंदर डालते हैं और कुछ टाइम के लिए उसको छोड़ देते हैं, और कुछ टाइम बाद जब हम इसकी gravity को चेक करते हैं तो हम देखेंगे कि जो हमारा ये एसिड है इसकी gravity लगभग 1100 के आसपास हमें मिलती है। हमारे एसिड के अंदर कुछ चार्ज होता है, उस चार्ज को जो हमारी battery की प्लेट है वो अपने अंदर स्टोर कर लेती है, इसीलिए जो हमारा एसिड होता है उसकी जो gravity होती है वो 1200 से 1100 तक आ जाती है। अब जो ये 1100 की gravity वाली हमारी battery है इसको चार्जिंग पे लगाया जाता है और इसको हम लगभग 1220 gravity पहुंचने तक चार्ज में करते हैं। तो ये जो प्रोसेस सारा हो गया ये हमारी battery को पहली बार चार्ज करने का प्रोसेस होता है। यानी कि पहले हम battery में प्लेट डालते हैं, उसके बाद एसिड डालते हैं, एसिड डालने के कुछ देर बाद उसको छोड़ते हैं, उसके बाद जो हमारी battery की प्लेट होती है वो जो हमारे एसिड में चार्ज होता है उसको अपने अंदर स्टोर कर लेती है और जो हमारा एसिड होता है उसकी जो gravity होती है वो डाउन चली जाती है। उसके बाद फिर से हम इसको लगभग 1220 gravity के आसपास तक इसको फिर से चार्ज करते हैं। ये सारा प्रोसेस हमारा पहली बार battery को चार्ज करने का होता है। तो इसके बाद जो हमारी battery होती है उनकी जो स्टैंडर्ड gravity होती है वो 1100 से लेके 1220 के बीच में होती है। यानी कि जो हमारी battery होती है उसका जो मैक्सिमम बैकअप होता है वो हमें 1100 से लेके 1220 की जो gravity है उसके बीच में ही मिल पाता है। नाउ अब बात करते हैं जो हमारी battery होती है जब हम उसको यूज करते हैं तब उसकी जो gravity होती है तब वो gravity डाउन क्यों चली जाती है। तो देखिए, अब हम हमारी battery को अपने घर पे इन्वर्टर के साथ लगा के उसको जब यूज कर रहे होते हैं तो दो चीज़ें हमारा इन्वर्टर हमारी battery के साथ करता है। तो सबसे पहले जो हमारा इन्वर्टर हमारी battery से सेंस करता है वो होती है हमारी battery की वोल्टेज। हमारी battery की वोल्टेज एक हाई और एक लो पे दो कटआउट होते हैं, वहाँ पे सेट होती है। जो हमारी चार्जिंग वोल्टेज है वो मैक्सिमम चौदह से साढ़े चौदह पे सेट रहती है और जो हमारी डिस्चार्ज वाली battery की वोल्टेज होती है वो लगभग साढ़े दस वोल्ट के आसपास होती है, यानी साढ़े दस वोल्ट से नीचे हमारी battery की वोल्टेज जाती है तो हमारा जो इन्वर्टर होता है वो कट ऑफ मार देता है। और अगर जो हमारी चार्जिंग वोल्टेज है वो चौदह और साढ़े चौदह से ऊपर जाती है तो भी हमारा जो इन्वर्टर होता है वो कट ऑफ मार देता है। तो ये बात थी वोल्टेज की। इसके अलावा जो हमारी battery में gravity होती है वो हमारे इन्वर्टर को नहीं पता है gravity नाम की भी कोई चीज होती है। तो हमारी battery ki gravity चाहे 800 हो, चाहे 1000 हो, चाहे 1100 हो या फिर 1500, इससे इन्वर्टर को कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। इन्वर्टर सिर्फ वोल्टेज चेक करता है, वो gravity चेक नहीं कर पाता। और जो हमारी battery होती है उसके जो वोल्टेज होते हैं उसके बीच में और हमारी battery की जो gravity होती है इन दोनों के बीच में भी आपस में कोई रिलेशन नहीं होता। हो सकता है अगर आप battery के वोल्टेज चेक कर रहे हैं तो जो हमारी battery है उसके वोल्टेज आपको 12 वोल्ट देखने को मिले, जबकि आप उसकी जो gravity है वो चेक करेंगे तो हो सकता है वो 1100 से भी नीचे मिले या 1000 मिल सकती है। तो जो हमारी battery की वोल्टेज और gravity होती है इन दोनों के बीच में आपस में कोई रिलेशन नहीं होता है। देखिए, जब हम हमारे घर पे जो battery है और इन्वर्टर है उसको यूज कर रहे होते हैं, पावर हमारी कट है और हमारी battery से पावर लेके हम अपने घर पे जो भी उपकरण है उनको चला रहे होते हैं, तो ऐसे में हमारी battery धीरे धीरे डिस्चार्ज होने लगती है। और एक टाइम ऐसा आता है जब हमारी battery लगभग 60 से 70% डिस्चार्ज हो जाती है, तो ऐसी सिचुएशन में जो हमारा इन्वर्टर होता है उसमें कट ऑफ सेट होता है और वो हमारी battery को कट ऑफ कर देता है। अब आपके मन में ये सवाल आता होगा कि जब हमारी battery 60 से 70% यूज होने के बाद ही कट ऑफ क्यों हो जाती है, उसकी बाकी की जो 30 से 40% पावर है वो कहाँ जाती है। तो जो हमारी battery होती है वो उसमें लगभग 30 से 40% जो एनर्जी होती है वो हमारी battery रिजर्व करके रखती है। जो हमारा अगला चार्जिंग साइकिल होगा हमारी battery का, उस चार्जिंग साइकिल के लिए हमारी battery 30 से 40% एनर्जी को स्टोर करके चलती है। अब एक बार 60 से 70% हमारी battery डाउन होने के बाद अगर आप battery के जो वोल्टेज है वो चेक करोगे तो जो हमारी battery है उसके वोल्टेज आपको लगभग 10 या फिर साढ़े दस के आसपास मिलेंगे। और एक बार हमारे जो इन्वर्टर होता है उसने कट ऑफ मार दिया तो उसके बाद हम एक घंटा या फिर दो घंटे अपने इन्वर्टर को ऐसे ही छोड़ दिया बिना ऑन किए, तो जो हमारी battery धीरे धीरे जो वोल्टेज हमारे साढ़े दस, दस के आसपास गए थे वो फिर से बारह वोल्ट के आसपास पहुंच जाते हैं। तो जैसा हमने पहले बताया था, जो हमारा इन्वर्टर होता है वो सिर्फ battery के वोल्टेज ही सेंस करता है। अब एक दो घंटा छोड़ने के बाद हमारी battery के वोल्टेज वापस से बारह साढ़े बारह पहुंच गए हैं, तो इन्वर्टर यही सोचेगा कि जो हमारी battery वो फुल चार्ज हो चुकी है, तो अगर हम उसके बाद इन्वर्टर को ऑन करेंगे तो हमारा इन्वर्टर बड़ी आसानी से ऑन होगा और हमें पावर देने लग जाएगा। लेकिन ऐसा करने से जो हमारी battery की रिजर्व पावर होती है वो पावर लॉस हो जाती है, यानी battery अपनी ये रिजर्व वाली पावर है उसको खो देती है। अब ऐसे में अगर हम अगले साइकिल में जब battery को चार्ज कर रहे होते हैं तो जो हमारी battery होती है वो प्रॉपरली चार्ज नहीं हो पाती है। अभी ऐसी डिस्चार्ज वाली जो कंडीशन होती है, इस कंडीशन में जो हमारी battery होती है वहाँ पे हमारी battery की जो gravity होती है वो 1100 से नीचे चली जाती है। इसके बाद जो हमारी battery है वो फिर से डाउन होने के बाद अब हमारी battery को चार्ज पे लगा देते हैं, तो आधे घंटे बाद या एक घंटे बाद जो हमारी battery के वोल्टेज होते हैं वो फिर से साढ़े बारह या फिर तेरह वोल्ट पहुंच जाते हैं। और जैसे पहले ही हमने बताया था, जो इन्वर्टर होता है वो सिर्फ वोल्टेज सेंस करता है, तो जैसे ही वो वोल्टेज सेंस करेगा कि जो battery के वोल्टेज है वो बारह से ऊपर हो चुके हैं, तो वैसे ही वो battery को चार्ज करना बंद कर देगा। लेकिन ऐसी कंडीशन में जो हमारी battery ki gravity होती है वो वहीं की वहीं डाउन रहेगी, यानी ग्यारह सौ से नीचे रहेगी। हमारे वोल्टेज बेशक से बारह से ऊपर पहुंच गए हों, लेकिन इतनी देर में हमारी जो battery ki gravity है वो सिर्फ ग्यारह सौ के आसपास ही रहती है। तो जो हमारी battery होती है वो जो रिजर्व कंडीशन है उसके अंदर फंस के रह जाती है। तो ऐसे में कट ऑफ होने के बाद हमारी जो battery होती है, इन्वर्टर ये सोचेगा कि battery फुल हो चुकी है और कट ऑफ करेगा, और जब हमारी पावर जाएगी वो हमारा इन्वर्टर फिर से battery से पावर लेके जो हमारे पंखे लाइट जो भी है उनको चालू करने लगेगा। लेकिन जैसे कि जो हमारी battery है वो अपनी रिजर्व फॉर्म में ही फंस चुकी है, तो वहाँ पे हमारी battery सिर्फ तीस चालीस परसेंट के आसपास ही चार्ज होती है, तो वो फिर से आधे घंटे एक घंटे से पहले ही फिर से डाउन हो जाती है। और फिर से जो अगला साइकिल होता है चार्जिंग वाला, फिर से वो सेम साइकिल दोहराता है, यानी कि आधे घंटे एक घंटे के अंदर ही जो हमारी battery के वोल्टेज होते हैं वो बारह से ऊपर पहुंच जाते हैं और हमारा इन्वर्टर फिर से कट ऑफ मार देता है, जबकि जो हमारी gravity है वो वहीं के वहीं डाउन ही रहती है। यानी कि जो हमारी battery है वो अपनी रिजर्व फॉर्म में ही फंस के रह जाती है और इसीलिए हमारी battery बार बार बहुत ही जल्दी चार्ज भी हो जाती है और बहुत ही जल्दी डिस्चार्ज भी हो जाती है। तो इस कंडीशन में जो हमारा बैकअप होता है वो सिर्फ तीस चालीस मिनट का ही रहता है और जो हमारी battery होती है वो भी आपको ऐसा लगता है कि सिर्फ तीस चालीस मिनट के अंदर ही हमारी battery फुल चार्ज भी हो जाती है। ऐसी कंडीशन अगर आपके सामने कभी आई है तो अगर आप इस चीज़ के जानकार नहीं है तो आप हो सकता है किसी मिस्त्री के पास आप अपनी battery को लेके जाएं और उससे बात करें कि जो हमारी battery है इसकी gravity डाउन हो चुकी है, इसका सोल्यूशन क्या है। तो ज़्यादातर जो हमारे मिस्त्री होते हैं battery को ठीक करने वाले, वो एक ही बात बोलते हैं, जो हमारी ये battery है इसका हम एसिड चेंज कर देंगे या इसके अंदर और एसिड डाल देंगे जिससे हमारी जो battery ki gravity है वो और ऊपर आ जाएगी। लेकिन ऐसा आपको भूल के भी नहीं करना है। battery में एसिड सिर्फ battery बनने के साथ ही जब वहाँ पे फैक्ट्री में हम battery को बनाते हैं उसी टाइम वहाँ पे battery के अंदर डाल दिया जाता है। उसके बाद हमारी battery के अंदर कभी भी एसिड को नहीं डालना होता। ऐसी कंडीशन में आप battery के अंदर एसिड डालोगे तो वो आपकी battery के लिए नुकसानदायक है। जो आपकी battery के अंदर की प्लेट है वो एसिड उस प्लेट को गला देगा और हमारी जो battery है कुछ समय के बाद ही पूरी तरह से डेड हो जाएगी। उस, उसके बाद हमें battery को चेंज करना ही पड़ेगा, जिसके कारण हमें पैसे का बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन में अगर आपकी battery ki gravity डाउन है तो भूल के भी उसके अंदर एसिड डालने की गलती नहीं करनी है। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं इस चीज़ का सॉल्यूशन क्या है। अगर आपकी battery की जो gravity है वो डाउन है तो उसको आप किस तरीके से अप कर सकते हैं। अब सबसे पहले अगर आपकी battery की जो gravity डाउन चली गई है तो ऐसी कंडीशन में आपको एक एक्सटर्नल चार्जर की ज़रूरत पड़ेगी। उस एक्सटर्नल चार्जर की मदद से आप अपनी battery को चार्ज कर सकते हैं। अब जो हमारा एक्सटर्नल चार्जर होता है वो कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करता है। वो जैसे हमारा इन्वर्टर हमारी battery को चार्ज करता है, ठीक उसी तरीके से हमारी battery को ये एक्सटर्नल चार्जर भी चार्ज करेगा। लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक फर्क होता है, जो हमारा इन्वर्टर होता है वहाँ पे उसमें कट ऑफ पॉइंट दिए होते हैं, यानी कि चौदह साढ़े चौदह के आसपास वो वहाँ पे battery को वोल्टेज देगा। और जब इन्वर्टर को लगेगा कि जो battery के वोल्टेज है वो साढ़े बारह तेरह वोल्ट के आसपास पहुंच गए हैं तो वो वहाँ पे कट ऑफ कर देगा। लेकिन जो हमारा एक्सटर्नल चार्जर होता है उसमें कोई कट ऑफ नहीं होता, वो हमारी battery को चार्ज करता रहता है। जब तक हम उस चार्जर को अपनी battery के साथ कनेक्ट रखेंगे हमारा एक्सटर्नल चार्जर हमारी battery को चार्ज करता रहेगा। अगर इस तरीके से हम एक्सटर्नल चार्जर के साथ हमारी battery को चार्ज करते रहेंगे तो कुछ समय बाद ही जो हमारी battery की जो gravity है वो अपने आप ही अपने लेवल पे आ जाएगी, यानी कि ग्यारह सौ या हज़ार जहाँ पे हमारी gravity थी वहाँ से ऊपर उठ के हमारी gravity बारह सौ, बारह सौ बीस के आसपास तक अपने आप आ जाएगी। और उसके बाद हम अपने एक्सटर्नल चार्जर को अपनी battery से हटा सकते हैं और फिर से इन्वर्टर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। अब ये जो एक्सटर्नल चार्जर है इसके अलावा आप दो चीज़ें और कर सकते हैं अपनी इस battery ki gravity को बढ़ाने के लिए। सबसे पहले आपको ये देखना, आपके पास जो इन्वर्टर है अगर उसमें जो ऑटो कट ऑफ दिया है उसको बंद करने का स्विच अगर वहाँ पे दिया गया है तो आपको उस स्विच को बंद कर देना है और फिर अपने इन्वर्टर के साथ ही अपनी battery को चार्ज करना है। उससे भी आपके जो battery है वो अपनी gravity को वापस पा लेगी और फुल्ली चार्ज हो जाएगी। ऐसी कंडीशन में भी आपको कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। सिर्फ यहाँ पे कंडीशन यही है, जो आपका इन्वर्टर है वहाँ पे कट ऑफ वाला जो स्विच है वो होना चाहिए और उसको आपको ऑफ करना है। अब जो तीसरा केस है वो आप क्या कर सकते हैं, उसमें आप सोलर पैनल की मदद से अपनी जो battery है उसकी gravity को बढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास एक बारह वोल्ट की battery है तो आपके पास एक बारह वोल्ट का सोलर पैनल भी होना चाहिए। अब जो ये बारह वोल्ट का सोलर पैनल आपके पास है इसको आप डायरेक्टली धूप में रख के इसके जो वायर हैं वो डायरेक्ट ही आप अपनी battery के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और धीरे-धीरे ये आपकी battery को चार्ज कर देगा और आप इसकी gravity चेक कर सकते हैं। जब आपकी battery ki gravity बारह सौ, बारह सौ बीस आ जाए तब आप इस सोलर पैनल से अपनी battery को हटा के अपने इन्वर्टर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये तीन तरीके हैं जिनकी मदद से आप अपनी battery ki gravity को लो से हाई कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है जो एक्सटर्नल चार्जर को यूज करना है। दूसरा तरीका, अगर आपके इन्वर्टर में चार्जिंग कट ऑफ का स्विच है तो उसको बंद करना है। तीसरे तरीके में आप सोलर पैनल की मदद ले सकते हैं। लेकिन आपको भूल के भी एसिड चेंज करने की गलती नहीं करनी है। अगर आपसे कोई भी कहे कि Battery ki gravity हाई करने के लिए आप इसके जो एसिड है उसको बदल दो, तो ऐसी गलती आपको भूल के भी नहीं करनी है। ऐसा करोगे तो आपकी battery पूरी तरीके से डेड हो जाएगी, उसके बाद फिर आपको नई battery ही खरीदनी पड़ेगी। अब इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि जो हमारी battery होती है उसका चार्जिंग टाइम किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, तो इसके लिए आप हमारी राइट वाली Video देख सकते हैं। और अगर आप ये जानना चाहते हैं जो हमारे इन्वर्टर की battery होती है उसमें पानी डालने का तरीका कौन सा है, इसको battery को मेंटेन किस तरीके से किया जाता है, तो इसके लिए आप हमारी लेफ्ट वाली Video देख सकते हैं।